खेत में नुकसान क्यों हो रहा है? अब मैं इसका एक पॉजिटिव एक नेगेटिव पक्ष बताता हूँ। एक सरसों का दाना डालो, चार महीने में एक हज़ार गुना हो जाता है। कोई दुनिया में ऐसा बिज़नेस नहीं जिसमें एक हज़ार गुना हो जाता हो। दुनिया में कोई ऐसा बिज़नेस नहीं जिसमें चार महीने के अंदर एक हज़ार गुना आप मल्टीप्लाई कर देते हो। दुनिया में जितने भी बिज़नेस हैं, वो दो, चार, पाँच परसेंट के बिज़नेस पे चलते हैं। मैक्सिमम दस, किसी में पंद्रह परसेंट हो तो बहुत बड़ा बिज़नेस माना जाता है। और ये कितना? साल भर का, साल भर का बड़ा टर्नओवर है तो दो, चार, पाँच प्रतिशत पर पोसा जाता है। कोई उससे थोड़ा मीडियम हो तो दस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत। तब जाकर के आदमी को किसी बिज़नेस में प्रॉफिट होता है। खेती में आप एक किलो सरसों डाल के चार महीने में एक हज़ार किलो लेते हो, फिर घाटा क्यों हो रहा है भाई? फिर घाटा यूँ हो रहा है कि उसके अंदर जो लागत है, यूरिया डाल रहा है, डीएपी डाल रहा है, ऊपर से कीटनाशक डाल रहा है, उससे गड़बड़ी हो रही है। खेती घाटे का काम नहीं है, खेती का तरीका घाटे का काम है। ये तो एक सरसों का मैंने एग्जाम्पल दिया। ऐसे ही पशु घाटे का काम नहीं है। उस पशु को पालने में जो खर्चा हो रहा है, जैसे अभी सारा हिसाब किताब बताया मलिक साहब ने कि उसमें उसका जो हरा चारा है, जो उसका सूखा चारा है, फिर उसको जो हम पशु आहार देते हैं, उसके लिए जो दवाइयाँ हैं, उसके लिए जो पानी है, उसके लिए जो मजदूरी है, भाई मेहनत तो आदमी यदि भाई खेत में मेहनत करे, पशु में मेहनत करे, या मजदूरी कर ले या नौकरी कर ले, आदमी को तो कीमत लगानी पड़ेगी ना। ये तो हिंदुस्तान के किसान अपनी मेहनत तो जोड़ते ही नहीं, तो सोचते भाई चलो भाई बाहर मजदूरी कर रहे थे, अपना घर में काम कर लिया, भाई ठीक है। तो आदमी को हिसाब किताब लगाना पड़ेगा और उसका पैसा तो खर्च होता ही है। और जो अब क्या होता है, किसान जो अपने आप पशु पालता है वो तो ज्यादा हिसाब किताब लगाता ही नहीं, जो डेयरी चलाता है वो तो उसको तो हिसाब लगाना ही पड़ता है मजबूरी में। जो हम खुद कर रहे हैं उसका तो हम हिसाब लगाते ही नहीं, बेहिसाब चलते हैं हम, और बिना हिसाब चलेंगे भाई अंधा खाता तो घाटा ही का काम रहेगा। तो जो मलिक साहब आपको जो बता रहे हैं वो उसका एक एक मैकेनिज्म बता रहे हैं कि भाई जो हम कह रहे हैं कि भाई हमारा पशु तो बहुत अच्छा दूध दे रहा है और हम फायदे में हैं। किसान तो अपने खेत के चारे का पैसा नहीं जोड़ता, अपनी मेहनत नहीं जोड़ता, अपना कुछ वो जो पशु भी अपने घर में पैदा होगी, पाडी पैदा होगी, गाय भैंस, वो उसी का भी खर्चा नहीं जोड़ता।
लेकिन कॉमर्शियली आप यदि इन चीज को करते हैं तो आपको पता लगता है, लेकिन जो अपने घर में भी है वो उसका भी तो आपको फायदा होना चाहिए। इसलिए कहा कि दूध तो एक उत्पाद है, दूसरा उत्पाद क्या उसका? उससे पैदा होने वाली बछड़ी या उससे पैदा होने वाली पाडी, भैंस, गाय और भैंस, उससे एक ब्यांत में एक यदि बच्चा नहीं होगा तो उसका फायदा नहीं होगा। तो वो बात बता रहे थे, तो उसको कंटिन्यू करो। तो एक बार हमारे मलिक साहब का जो है ना वो तरीका बहुत अच्छा है समझाने का। जैसे ये समझाते हैं ऐसे आप देश के किसानों को जिस दिन समझा दोगे उस दिन इस देश का किसान भी बच जाएगा, देश का पशु गाय भैंस भी बच जाएँगे और किसान भी हिंदुस्तान का समृद्ध हो जाएगा और हिंदुस्तान के जो नागरिक हैं वो भी स्वस्थ बन जाएँगे। नहीं तो चारों तरफ जो है ना ये बदहाली हो रही है। तो बता रहे थे कि एक पशु से दूध भी पूरा मिले और एक ब्यांत में एक बच्चा मिले कम से कम।
तो तो जब आप पतंजलि का जो पशु आहार रिकमेंड करें तो दूध घटना और बढ़ना इस आहार की मात्रा पर डिपेंड नहीं करता। इस आहार के अंदर कितनी प्रोटीन है, कितने फैट्स हैं, कितने कार्बोहाइड्रेट्स हैं, कितने मिनरल्स हैं, इस पर डिपेंड करता है। तो हो सकता है आप अपना जो प्रोडक्ट रिकमेंड करें, आप 23% का हमारा डायमंड रिकमेंड करें, तो उसने 3% यूरिया डालकर 25% प्रोटीन का ऑलरेडी फीड वो दे रहा हो, तो उस केस में दूध नहीं बढ़ेगा। तो हमारी जो गारंटी है वो गारंटी ये है कि अगर आप हमारा पतंजलि का प्रोडक्ट यूज करते हैं तो पशु का जो स्वास्थ्य है वो ठीक रहेगा और पशु टाइम पर नया दूध होगा और पूरे ब्यांत 300 दिन तक दूध देगा। और पूरे ब्यांत में भी अगर 200 केजी, 2000 केजी का उसका ब्यांत का दूध है तो 10 से 15% उसको लैक्टेशन जो यील्ड है उसमें भी बढ़ोतरी होगी। तो हम एक डे, पर्टिकुलर डे के दूध की गारंटी किसी को मत देना, लेकिन लैक्टेशन के यील्ड की इंक्रीज की गारंटी दे देना आप। और दूसरी बात इसमें एक ये ध्यान रखनी है आपने कि जब आप एक आहार को चेंज करके दूसरे आहार पे जाते हैं तो टेस्ट चेंज होता है। तो एक तो इसको एकदम से 100% चेंज मत करवाएँ, इसको 10 से 15 दिन में मिक्स पद्धति से इसको जो है चेंज करवाएँ। तो ये एक इसमें एक नया प्रोडक्ट और निकाला है, जैसे हमने फीड के क्षेत्र में खड़ों के रूप में कंपाउंड फीड को निकाला है, ये आज तक किसी ने हिंदुस्तान में किसी ने नहीं किया। ये एक यूनिक कंसेप्ट है हमारा, और वो यूनिक कंसेप्ट भी इसलिए डेवलप किया है ताकि हमारे को अपने आप को निर्दोष साबित करने में बहुत एनर्जी ना लगानी पड़े। क्योंकि खड़े जो बिकती हैं, जनरली एक जमींदार, एक पशुपालक खड़ों पर आज की डेट में भी विश्वास करता है कि ये प्योर है, इससे दूध पशु का बढ़ता है। लेकिन पशु आहार जो गोली के रूप में बाजार में बिकता है, अब हजार रुपए केजी से लेके आज अठारह सौ रुपए केजी तक बिकता है। और जनरली इस पशु आहार को लोग एक से डेढ़ किलो डालते हैं। तो इसका कोई अलग से कोई हंड्रेड परसेंट फीडिंग करे तो पता चल जाएगा दो दिन के अंदर ही कि इसके अंदर क्या है। लेकिन इसको हंड्रेड परसेंट फीडिंग नहीं करते, मिक्स फीडिंग करते हैं, तो इसके इंडिविजुअल रिजल्ट्स का पता नहीं चलता। सिर्फ रेट रेट का कंपैरिजन होता है, उसके आउटपुट का कंपैरिजन नहीं होता। तो जो मेंटेनेंस राशन है उसके लिए हमने एक नया प्रोडक्ट निकाला है जो आपकी फीड सप्लीमेंट की इंडस्ट्री है, और इसमें लोग पैक्ड वे में, ब्रांडेड वे में मिनरल्स और विटामिन और उनके सप्लीमेंट इकट्ठे ब्लेंडिंग करके बेचते हैं सौ से दो सौ रुपए पर केजी। और उसी चीज को हमने पैलेट्स के रूप में स्टार्ट किया है, जिसका जो एवरेज रेट है बाईस सौ, बाईस से तेईस रुपए पर केजी है। अब मिनविट प्लस, इसका क्या मतलब है? मिन का मतलब मिनरल्स और विट का मतलब विटामिन और प्लस का मतलब क्या? प्लस का मतलब बाकी जो तीनों हमारे जो न्यूट्रिएंट हैं, protein, fat and carbohydrate, plus का मतलब उन तीनों से है। इनके अंदर उतना ही टीडीएन है जितना एक टाइप टू के फीड में जो टीडीएन होता है, करीब करीब सिक्सटी परसेंट टीडीएन है। तो ये इसकी जो खिलाने की जो मात्रा है, जो जमींदार पशु को अपना एक से डेढ़ किलो जो अनाज डालता है मेंटेनेंस राशन के तौर पे, अभी कैलकुलेशंस की थी, तो उसकी जगह अगर आप इसको खिलाएंगे, इसको रिकमेंड करेंगे, तो पशु के अंदर जितनी भी प्रजनन संबंधी समस्याएं हैं, टाइम पर नया दूध ना होने की, बार बार फिरने की, आपका जेर ना डालने की, बार बार हीट में आने की, पीछा दिखाने की, मिट्टी खाने की, पेशाब पीने की, दीवार चाटने की, सींग मारने की, खूंटा ठोकने की, जितनी भी जो समस्याएं हैं, उन समस्याओं से उस पशुपालक को छुटकारा मिल सकता है। तो ये एक मेंटेनेंस राशन के तौर पे भी काम करता है। दूसरा, ये मिनरल्स और विटामिन की सप्लाई भी पशु के अंदर करता है। और दूध देने वाले पशु को ये आप एक से दो किलो तक डाल सकते हैं। और अगर दूध नहीं दे रहा तो इसको एक किलो, आधा से एक किलो डालो पशु के वजन के अनुसार। अगर दूध दे रहा है तो उसको एक से दो किलो डालो दूध की मात्रा के अनुसार। तो ये भी अपने तरह का यूनिक प्रोडक्ट है। जनरली जितने भी आजकल फीड सप्लीमेंट आते हैं, या तो पाउडर फॉर्म में आते हैं या वो लिक्विड में आते हैं। तो ये हमारा ना लिक्विड में है ना पाउडर में है, ये पैलेट्स के रूप में है और इसको खिलाने की भी कोई समस्या नहीं है। अदरवाइज तो वो एक अलग एक्टिविटी हो जाती है उसको खिला-, उसको पिलाने की, और वो कई बार जो प्रॉपर मिक्सिंग नहीं होती तो पशु उसको नहीं खाता और फीड हो जाता है और उल्टा दूध कम हो जाता है। तो खिलाने में आसान है, इसको खिलाने की कोई अलग एक्टिविटी नहीं है।
जो 100 से 200 रुपए पर केजी है वो चीज हम आपको 22 और 23 रुपए पर केजी दे रहे हैं। तो विन विन सिचुएशन है और पशु की जो बीमारियाँ हैं उन सारी बीमारियों को जो है ना दूर करेगा। तो ये आपका पैलेट्स के रूप में है और बाकी ये तीन हमारे खड़ों के रूप में है और एक ये मेंटेनेंस राशन है, ये सिल्वर राशन के रूप में है। अब
ये मैंने अलग-अलग राशनों के बारे में, जैसे सिल्वर राशन है, गोल्ड है या जो डायमंड है, अभी ना किसान क्या है कि उसको लगता है माने भाई पशु आहार मतलब पशु आहार। अब इतना कूड़ा कचरा लोग बेच रहे हैं और लोगों को जानकारी है नहीं, उसका फायदा उठा रहे हैं। तो आपको ये जो अलग-अलग प्रकार के जो नाम ही रख रखे हैं उन्हीं से पता लग जाता है भाई सिल्वर का क्या मतलब है, गोल्ड का क्या मतलब है, डायमंड का क्या मतलब है। तो इस, इसको थोड़ा लोगों को स्पष्ट करना पड़ेगा कि भाई कौन से पशु को कौन सा आहार देना है। भाई जो कम दूध वाला है, मीडियम दूध देने वाला है, ज़्यादा दूध देने वाला है, और थोड़े दिन में वो डाइवर्ट हो जाता है उसके ऊपर। तो जो मलिक साहब बोल रहे थे कि पहले दिन दूध का क्लेम नहीं किया जा सकता, दूध के क्लेम करने में उसको 15-20 दिन लग जाते हैं, है ना। तो एक महीना लग जाएगा पशु को अपने, क्योंकि प-, पुराना आहार से उसको चेंज करेंगे तो, क्योंकि अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग तरह की खल खिलाई जाती हैं। पूरा जो यूपी का एरिया, हरियाणा का एरिया, कुछ इधर जो है जहाँ सरसों का तेल ज़्यादा खाया जाता है उधर लोग खल ज़्यादा खिलाते हैं। फिर अलग-अलग जगह पर कहीं बिनौले की खल खिलाते हैं, कहीं और दूसरे प्रांतों में और, और भी। अब जैसे पतंजलि के जो गाय हैं वो तो बादाम की खल खाती है, अब बड़ी अच्छी लगती है उनको, अब खा खा करके बहुत तगड़ी भी हो रही है। अब क्यों हम बादाम रोगन निकलवाते हैं, अब उसकी खल बच जाती है वो अपने इनको खिला देते हैं। अब, अब इन, इन गायों को जो बादाम रोगन की, बादाम की खल खाती हैं, या साग सब्जियाँ ज़्यादा हो जाती हैं तो साग सब्जियाँ भी खाती हैं, कभी-कभी सेव भी खाती हैं, कभी-कभी मुरब्बा भी खाती हैं। अब ये गाय तो हो गई शाही गाय। अब इन गायों की जो आदत पड़ गई है, तब ये गाय जो है कहीं जा करके सामान्य ज-, कोई दूसरा खाना खिलाओगे तो 2-4 दिन तो नखरा करेंगी। ऐसे ही अब जिस आदमी को दारू पीने की आदत लग गई है, 2-4 दिन उसको जूस पिलाओगे तो मुँह मारेगा, क्योंकि दारू पीने की आदत पड़ गई ना। तो ऐसे ही ये चारे में भी <laughs> ये शुरू में थोड़ा सा चेंज करते हैं, तो प-, बोल भाई देख इसको थोड़ा द-, 10-15 दिन में चेंज कर लेना, थोड़ा थोड़ा करके इसको बढ़ा दो और उसको घटा, घटा दो जो पहले खिला रहे थे। ये काम करने में आप लोगों को बस थोड़ा जागृति फैलाना है। आज जहाँ आप खड़े हो इससे एक साल में 10 गुना ज्यादा इसको आप फैला सकते हो, 10 गुना ज्यादा कम से कम। ये एंडलेस काम है, लिमिट नहीं है कोई इसकी।
माने पूरे देश में यदि किसी में इनका इसका इकोनॉमिक्स देखोगे तो आप भी हैरान रह जाओगे, ये हालत है। और ये तो अभी एक आपको बताया कि राशन के बारे में कि दुग्धामृत जो सिल्वर है, गोल्ड है, डायमंड है और अभी जो विटामिन प्लस, और आपको सारे के सारे इसकी केमिस्ट्री पूरा का पूरा इसका मैकेनिज्म पूरा का पूरा जो है वो निष्कर्ष आपको मलिक साहब बता रहे हैं। आगे और बताओ सर।
दूसरा हमारा जो सेगमेंट है वो फीड सप्लीमेंट का है। जनरली ये मिनरल्स और विटामिन हैं, दस हजार करोड़ की इंडस्ट्री है ये इंडिया के अंदर। मिनरल्स जनरली रिक्वायर्ड होती हैं calcium, phosphorus, magnesium, sulphur, zinc, iron, copper, manganese, cobalt, iodine, selenium, chromium. और जो विटामिन हैं, vitamin A, vitamin D three और विटामिन ई। तो ये डिफरेंट कॉम्बिनेशन है इन्हीं के विटामिन और मिनरल्स के। तो सबसे पहले ये समृद्धि है हमारी, ये कैल्शियम और फास्फोरस का सोर्स है। इसके अंदर विटामिन ए, डी थ्री और बी कॉम्प्लेक्स है। दूध के अंदर एक किलो अगर हम पशु से दूध निकालते हैं तो उसके अंदर साढ़े सात ग्राम मिनरल्स बाहर निकलते हैं, और साढ़े सात ग्राम मिनरल्स में तीन ग्राम कैल्शियम होता है और दो ग्राम फास्फोरस होता है। तो 80% में, 75 टू 80% में कैल्शियम और फास्फोरस का कंट्रीब्यूशन होता है, और बाकी जो दस बारह जो मिनरल्स हैं वो 25% में होती हैं। तो कैल्शियम और फास्फोरस का सोर्स है ये। तो दूध के बढ़ाने के लिए पशु अगर ताजा ब्याया है तो उसको अगर इंस्टेंट उसको कैल्शियम मिनरल्स की डेफिशिएंसी है तो इसको 100 एम एल के हिसाब से पशु को जो ना पिलाया जा सकता है। और ये हमारा एक जेल के रूप में है और एक बोलस है। अगर किसी पशु को जेल है, ये इसको नाल के रूप में दिया जाता है। बहुत ही रिच जो सोर्स है ये इसका कैल्शियम का और फास्फोरस का। ये बोलस है। अब आप कहेंगे कि बोलस जब आपका ये लिक्विड में था तो बोलस निकालने की क्या जरूरत पड़ी? तो ये कंसंट्रेटेड सोर्स है। 100 एम एल के अंदर जितना कैल्शियम और फास्फोरस हम देते हैं, इस बोलस के एक बोलस के अंदर उसके तीन गुना है। तो इसके अंदर करीब करीब 90% के आसपास इसके अंदर पानी होता है। तो इसकी जो कॉस्ट है, पानी की कॉस्ट की ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और पैकिंग मटेरियल की पैकिंग कॉस्ट को, ताकि फार्मर्स को पे ना करना पड़े, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट पानी की, पानी को कैरी करना, पानी वो जमींदार अपने यहाँ यूज कर सकता है, और ये आपका पैकिंग मटेरियल की कॉस्ट, इसको अवॉइड करने के लिए अगर आप ये एक टैबलेट एक बाल्टी पानी लो और उसके अंदर आप इसको जो ना एक टेबलेट्स को छोड़ दो, ये पाँच मिनट के अंदर डिजोल्व हो जाएगी और वो आप अपने पशु को पिला दो। तो ये सस्ता पड़ता है इससे, और इसके जो रिजल्ट हैं इससे ज़्यादा हैं, आसान है ये। लेकिन कई आदत पड़ी हुई है पशुओं को खिलाने की, पिलाने की, वो पिलाएंगे ही उसको। तो ये
आदमी की ना जैसी आदत पड़ जाती है ना, अब लोगों को क्या लग गया, ये जो है कैल्शियम तो लिक्विड आता है, ये गोली में ये कैसे?
ऐसा हुआ तो बोलेंगे समृद्धि का समृद्धि का है,
जैसे आदमी चाय पीता है, जब तक वो पानी को उबाल के उसमें चाय डाल के दो चार पांच उफान ना जाए, थोड़ी अदरक और उसमें तुलसी आदि डाल करके, और जब तक वहाँ भभका सा नहीं उठे तब तक उसको ये नहीं पता लगता कि चाय बन गई।
समृद्धि ना वो गर्भांजलि
अब अब नए जमाने में क्या आ गया, गर्म पानी में चाय को कि वो डाल दी एक पुड़िया सी, उसको रख दिया दो मिनट और चाय बन के तैयार हो गई। लेकिन जिनको वो घोट घोट के पीने की आदत पड़ी हुई है ना, वो ये भी एक गलत आदत पड़ी हुई है लोगों को कि कैल्शियम मतलब अरे नब्बे प्रतिशत उसमें पानी है भाई, तेरे घर में है, उसको क्यों ढो रहा है भाई? अब इसको पानी को ढोने में कितना तो ट्रांसपोर्टेशन लगता है, एवरेज करीब पांच रुपए औसत पूरे हिंदुस्तान में इसको भेजने का खर्च आ जाता है, तीन से पांच रुपए किलो का। फिर इसको पैकिंग करने में इतना लंबा चौड़ा जुगाड़ करना पड़ता है। दस लीटर वाली है, अब इसका पैकिंग मटेरियल ही आता होगा चालीस पचास रुपए का, तो अब पचास रुपए का तो इसका ये ये आ गया।
पचास पचास रुपए के आसपास।
अब उसकी जो है वो पांच रुपए की पैकिंग है, तो उधर से पैंतालीस रुपए ये बच गए, नब्बे प्रतिशत पानी को ढोने का खर्चा बच गया। तो ये इसलिए वो जो बोलस है, मैं तो कहूंगा लोगों को बोलस को ज्यादा प्रयोग करना चाहिए, वो ज्यादा इफेक्टिव है। कितनी यूज करनी पड़ती है?
एक यूज कर सकते हैं, एक
एक, और वो जो है उससे तीन गुना कैल्शियम ज्यादा आ गया इसमें। और वो लोग बस उस भाई जब तक वो घोल के पानी लिक्विड जैसी होगी ना, उसमें कैल्शियम होगा। अरे पानी में कैल्शियम नहीं, पानी तो तेरे खेत का बढ़िया है अपने।
तीन सौ एम एल समृद्धि के अंदर जितनी ताकत है उतनी एक इस टेबलेट्स के अंदर है।
आप लोग ये किसानों को समझाओ, ये छोटी छोटी बातें हैं, इस चीज को ना एजुकेट करना पड़ता है। तो अब जैसे एलोपैथी की दवाइयां हैं, उसके अंदर अब मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव होता है, उसको एमआर बोलते हैं। अब आप लोगों को मार्केटिंग के लिए आपको हम हजारों लोगों की फौज देने वाले नहीं हो, आप ही लोग इसकी मार्केटिंग करो। मार्केटिंग मतलब लोगों को समझाओ कि भाई इसके क्या उपयोगिता है। तो थोड़ी ट्रेनिंग लेकर के ये मार्केटिंग टीम तो अभी भी हमारे पास में तीस पैंतीस लोगों की है, और ये पतंजलि का पहला ऐसा अभियान है जिसके अंदर मार्केटिंग टीम छोटी सी है और काम बहुत बड़ा आप लोग कर रहे हो। इसके लिए भी आपका अभिनंदन है। हमने बहुत थोड़े लोग रखे हुए हैं मार्केटिंग वाले तो, और वो आप ही खुद ही रिप्रेजेंटेटिव हो इसके। तो इन चीजों को, जैसे मैंने कहा मलिक साहब हमारे फटाफट बोलते हैं, समझते हैं, चीजों को जानते हैं और समझाते हैं, ऐसे समझाओ बताओ सब।
दूसरा जो प्रोडक्ट है हमारा ये गर्भांजलि है।
ये जब पशु ब्याता है उसके बाद में दी जाती है। 100 एम एल रोजाना, एक बोतल एक लीटर की है, 10 दिन तक की दी जाती है। ये जो उसका यूट्रस है उसमें के अंदर जितना भी इन्फेक्शन है उसको दूर करता है, यूट्रस की जो स्ट्रक्चर है उसको नॉर्मलाइज करता है। और कई बार हम देसी भाषा में कहते हैं कि ये पशु जो है दूध नहीं चला, तो दूध नहीं चलने का मतलब यही होता है कि पशु के अंदर इन्फेक्शन है यूट्रस के अंदर, तो उसको साफ करना है तो उसके लिए गर्भांजलि जरूरी है। तो ये आपके यूट्रस के टॉनिक का काम भी करता है, उसको ओरिजिनल शेप में लेके आता है। एक लीटर की है और ब्याने के तुरंत बाद इसको 10 दिन तक रोजाना 100-100 एम एल देना है।
गर्भांजलि का मतलब गर्भ का शोधन करने वाली है। माने न, जो जेर नहीं डालता ना पशु, और डालता भी है तो पूरा गर्भाशय साफ नहीं होगा तो उसको आगे प्रॉब्लम रहेंगी।
तो एक ध्यान रखना है, एक तो तो इसमें एक चीज का ध्यान रखना है, एक तो ये जो पशु ब्याता है सिर्फ उसको देनी है, अगर ब्याह हुआ नहीं है उसको नहीं देनी है और मेल को नहीं देनी है। तो दो चीजें हैं इसके। ब्याने जो पशु ब्याता है ब्याने के एक दस बारह दिन तक इसको एक लीटर बोतल को लेके उसको रोजाना 100 एम एल के हिसाब से देना है उसको।
कई बार कुछ लोग सोचते हैं कि जो नए ब्यांत नहीं हो रहे गर्भांजलि मतलब गर्भ ठहराने वाली होगी है, तो ये गर्भ ठहराने वाली नहीं है, ये गर्भ की शुद्धि के लिए है।
उसके बाद में हमारा है शक्ति धारा एनर्जी बूस्टर। कई बार क्या होता है पशु स्ट्रेस में आ जाता है, जैसे अभी आज तो अभी मौसम ठंडा हुआ है, लेकिन गर्मी के अंदर पशु का फीड का इंटेक कम हो जाता है तो स्ट्रेस में आ जाता है, उसको न्यूट्रिएंट पूरे नहीं मिल पाते। दूसरा सर्दी के अंदर भी ज्यादा कोल्ड का उसके अंदर प्रभाव होता है तो स्ट्रेस में तभी आता है। कई बार पशु को हम एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाते हैं ट्रांसपोर्टेशन में, उसके अंदर पशु स्ट्रेस में आ जाता है। तो पशु को इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए, जैसे कोई व्यक्ति है एक्सीडेंट हो जाता है तो हम उसको सीधे लेटाकर उसको ग्लूकोज चढ़ाते हैं। तो ग्लूकोज चढ़ाने का मतलब ये होता है कि डायरेक्ट एनर्जी हम बॉडी के अंदर देते हैं, अदरवाइज तो वो भी एक कार्बोहाइड्रेट्स है, लेकिन उस कार्बोहाइड्रेट से जो एनर्जी मिलती है वो उसमें टाइम लगता है। तो इस केस में क्या डायरेक्ट एनर्जी हम ग्लूकोज के माध्यम से एक व्यक्ति को देते हैं, तो ये भी डायरेक्ट एनर्जी का सोर्स है पशुओं के लिए। शक्तिधारा स्ट्रेस के केस में हीट स्ट्रेस है, कोल्ड स्ट्रेस है, या ट्रांसपोर्टेशन स्ट्रेस है, या कोई उसका मिल्क यील्ड का स्ट्रेस है। अगर ज्यादा दूध देता है पशु, एनर्जी आपका आउटपुट ज्यादा है और उसके अंदर इंटेक कम है, तो उसको बैलेंस करने के लिए, एनर्जी डेफिशिएंट को मीट आउट करने के लिए हमारा ये शक्ति धारा है। ये भी आप इसको 100 एम एल पर डे के हिसाब से 10 दिन तक देंगे तो पशु नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा। ये हमारा एक लीवर टॉनिक है।
यकृतामृत के नाम से। ये पशुओं को अंदर जैसे लीवर खराब हो जाता है, भूख कम लगती है, तो पशु को भी इस तरह की, जैसे आजकल जिस तरह का चारा हम पशुओं को देते हैं, तो ये कॉमन समस्या है कि वो उनको भूख नहीं लगती है, कम खाते हैं, क्योंकि उन्होंने आपने उनको जो चीज़ें खिलाते हैं, जो मिले, मिलावट की चीज़ें खिलाते हैं, तो उनका चीज़ें ये लीवर अपने आप ही खराब हो जाता है, वो काम करना कम कर देता है। तो उसको तंदुरुस्त करने के लिए, भूख को ठीक करने के लिए ये लीवर टॉनिक है हमारा पतंजलि का, ये भी एक लीटर पैकिंग में है और इसको भी सौ एम एल के हिसाब से आप आठ दस दिन तक देंगे तो ये ठीक हो जाएगा। ये एक हमारे मल्टीविटामिन्स हैं, एक्सक्लूसिव मल्टी विटामिन्स के सोर्स हैं। ये पर्टिकुलरली काम आता है आपका, अगर पशु दूध कम उतारता है, लेवटी जो होती है, लेडर जो होता है, अडर जो होता है, उसकी डेवलपमेंट नहीं होती है, मिल्क का आपका उतराव कम होता है, और जितनी भी दूसरी जो आपकी रिप्रोडक्टिव की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर करने के लिए ये काम आता है आपका। इसके अंदर जो आपका आजकल वो एक इंजेक्शन लगाते हैं दूध उतारने के लिए, ऑक्सीटॉक्सिन का जो दूध उतारने के लिए, पशु से दूध जबरदस्ती निकालने के लिए ऑक्सीटॉक्सिन का जो इंजेक्शन लगाते हैं, उसकी बजाय अगर आप इसको देंगे तो उसको ऑक्सीटॉक्सिन का इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और उसके माध्यम से, दूध के माध्यम से जो हमारी बॉडी के अंदर जो साइड इफेक्ट आते हैं केमिकल्स के, उनसे बचा जा सकता है।
ये जो आदमी को सारी प्रॉब्लम है ना, वो पशुओं को भी होती है। स्ट्रेस आ जाता है उसको भी, उसका भी लीवर खराब हो जाता है। वो पशु किसी कारण, ये पशु देखो कभी भी बेईमानी नहीं करता है कि तो दूध जहर दे नहीं रहा तो भाई दूध नहीं दे रहा तो उसको जहर का इंजेक्शन दे के दूध उतारना जरूरी थोड़ी है। उसके शरीर में कोई कमी होती है, ऐसे नहीं कि जो है पशु कोई नाराज होके कोई नुकसान कर रहा है अपना, या दूध रख करके उसको कोई उसको खुशी मिलती है। उसकी शरीर में कोई कमी होती है, उस कमी को दूर कर देती है, जो अभी बता रहे थे डॉक्टर साहब।
एक और प्रोडक्ट है हमारा बतीसा प्रो, ये हाजमे के लिए है। ये जो हमारे र्यूमन्स के अंदर माइक्रोब्स होते हैं, माइक्रोबल एक्टिविटीज को प्रमोट करता है, तो जिससे पशु का हाजमा जो है ठीक रहता है, उसको भूख जो है ना ठीक लगती है। इसको आप पच्चीस से पचास ग्राम डेली महीने में दो बार दे सकते हैं, दो से तीन दिन के लिए, पंद्रह दिन के इंटरवल पे। ये था हमारा छह जो है सप्लीमेंट्स थे और पांच हमारे पशु आहार की कैटेगरी में जो प्रोडक्ट थे। Thank you.
आपको अभी जो बताया गया पशु आहार, जो अपना दुग्धामृत जिसका हमने नाम रखा है, अब नाम हमारे सामने कई आए तो हमने जो है, क्योंकि नाम कोई एक सार्थक नाम होना चाहिए, कुछ लोगों ने अलग-अलग तरह के नाम रख रखे हैं, तो हमने कहा कि उसके और दूसरा भी नाम हो सकता था, लेकिन हमने, क्योंकि आदमी पशु से दूध को सीधा रिलेट करता है, दूध और दूध के साथ उसके बायो प्रोडक्ट के रूप में पशु की कई चीजें हैं।
एक उसका जैसे बताया कि उससे होने वाली जो संतान है, बछड़ी है, जो उससे जो गाय भैंस आगे जो उसकी प्रक्रिया परंपरा चलती है, और अभी आगे हम नस्ल सुधार करेंगे तो जैसे कहते हैं घर में, अब जैसे यूपी में तो मेल हो या फीमेल हो दोनों ही की इधर कीमत है, क्योंकि जो झोटा होता है वो यहाँ जुताई में काम आता है, जितने भी गन्ने ढोने का काम है खेत में। आजकल अब ट्रैक्टर की बजाय लोग झोटा बोगी ज़्यादा पसंद करते हैं। क्यों? तेल हो गया महंगा, अब तेल चार पाँच लीटर लग जाता है, दो सौ ढाई सौ रुपये का बिल आता है। वो झोटा जो है पचास साठ रुपए में उसका पेट भर जाता है। उससे माने ट्रैक्टर से ट्वेंटी परसेंट खर्चा आता है झोटा बोगी का, इसलिए लोग इधर झोटा भी बिक जाता है। अभी जब हम अच्छी नस्ल की गायें ये तैयार कर लेंगे तो गाय यदि पांच लाख की बिकेगी तो उसका जो नंदी है वो पचास लाख का बिकेगा। ये भी हमें हिंदुस्तान में एक स्थिति पैदा करनी है। तो चाहे गाय से भैंस से जो भी आगे संतान हो, और आ, आगे तो एक टेक्निक आ गई है कि उसके जो है वो जो एक्स वाई को ना, जो मेल फीमेल के लिए जो जिम्मेदार है उसको अलग अलग कर दिया जाता है। तो वो भी टेक्निक हम बहुत जल्दी आगे लेकर के आने वाले हैं कि गायों में नंदी की ज़रूरत कम पड़ती है तो आगे बछड़ी ज़्यादा हो तो उसमें करीब करीब नब्बे प्रतिशत उससे बछड़ियाँ ही पैदा होंगी, ऐसा सीमेन का भी व्यवस्था हम लोग करने वाले हैं। तो वो भी वो भी समस्या नहीं रहेगी। तो अभी तो क्योंकि हमने गायों पर विशेष रूप से यहाँ काम शुरू किया है, पशु आहार में तो गाय भैंस और जो है भेड़ बकरियों सबके लिए। अभी तो हिंदुस्तान में जो ज़्यादा जागृति आई है, गाय को खिलाते हैं, भैंस को खिलाते हैं, थोड़ा बहुत ऊँट ऊँट आदि को भी खिलाने लग गए जो थोड़ा बहुत, नहीं तो ऊँट भेड़ बकरियां इनको तो जंगल में छोड़ देते हैं, अभी भी चराने पर ही चल रहा है। अभी जो है गाय भैंस और घोड़े इनको थोड़ा सा ज़्यादा घो, घोड़ियों को इनको खिला रहे हैं, बाकी के ऊपर तो ज़्यादा ध्यान नहीं है। तो आगे भी अपने को बहुत आगे तक इस बारे में सोचना है। तो दुग्धामृत पशु आहार, फिर उनके जो फीड सप्लीमेंट्स हैं, आदमी के लिए तो बहुत तरह के प्रयास हो रहे हैं, हमने थोड़े से प्रयास शुरू किए हैं और अभी इसको बहुत आगे लेकर के जाएंगे।